आज मैं आपको हरेना स्टेट बोर्ड ऑफ टेक्निकल एडिटेशन के आज न्यूर नौटिफिकेशन आया है और इससे ऐसा लग रहा है कि एक खुशी की बात है कि आपके जो प्रैक्टिकल एक्जाम्स हो रही है वो ओनलाइन मोड में हो रहे हैं और इसमें मैं आपको चांस क्लासी के लिए भी एक नौटिफिकेशन आया है तो ये लिखा है कि ओन्गॉर नौट नौट न आपके हुए उनका सब कुछ ओनलाइन हुआ है तो प्रैक्टिकल एउब ऐजय हम् टीचिंग्स टेक्निकल जो स्किल है उसको देखने के लिए कराने बहुत जरूरी है और इसलिए बच्चों ने हाला है कि प्रिवियर्स एक्जाम बोर्ड में हो थे उन्होंने प्रोटेस्ट की थी और प्रैक्निकल्स को कंड़क्ट कराने के लिए जनवरी में बोला भी था त जोकि कॉर्डरन के किसे अब फिर से दुबारा से लहर आने के कारण बढ़ने की संभावना है लग रही है तो जो प्रैक्टिकल एग्जामिनिशन है वो दो फेजिस में कराए जाएंगे जो फेज वन में होंगे वो पोर समेस्टर थर्ड यर डिप्लोमा कोर्सिस के और पस प्रैक्टिकल कराए जा रहे हैं ओनलाइन बोर्ड में ही आपकी क्लासिज हो रही है वर्चुल मोर्ड में आपके प्रैक्टिकल हो रहे हैं ऐसे ही जो फाइनल प्रैक्टिकल फॉस्टियर के या थर्ड यर डिप्लोमा कोर्सिस के हैं उनके एक जुलाई से दस जुलाई के और इसके अलावा जो student हर्याना के adjoining state में हैं वो उंट्रेस्टीड है practical physically करने के लिए जो हर्याना में है या फिर आस पास के हैं वो ये चाहते हैं कि हमारे practical physically होने चाहिए तो institute को एक्जाम practical exam जो है उसके according conduct कराने के लिए भी permission दी गई है और उसके हिसाफ से permission देने के बाद उन्होंने यह का है कि schedule बना लें और student को inform कर लें अगर वो आना चाहते हैं और दूसरा practical है doubt classes six semester third year के courses के लिए या second year diploma courses के लिए वो तो था first year के और second year के 11 जुलाई से 20 जुलाई के लिए होंगे और वो जो covid की जो भी SOP है उन सब को follow करते होए होंगे और उसके बाद में उन हों तो उसके according उनका plan मनाया जाए और उसके बाद भीज दिया जाए और जो यह board जो है वो इसका review करेगा pandemic situation को और उसके according ही वो सब कुछ पैसला लेगा और अब मैं आपको बताना चाहती हूं कि जो exam होंगे वो किस mode में होने की संभावना है क्योंकि अब आप देख रहे है कि आपके जो exam है अब practical के 1 जुलाई से 10 जुलाई और 11 से 20 जुलाई तक हैं तो आपके जो exam है वो अगस्त में या जुलाई end के week में start हो जाएंगे यह confirm है लेकिन इसका mode जो है वो अब ही तक decide नहीं किया गया है लेकिन ऐसे pandemic को देखते हुए जैसे आप फिर दुबारा से क करोना की जो तीसरी लहर है उसके कारण बच्चे काफी संक्रमित हो रही है तो हो सकता है कि आपके जो exam है वो online mode में ही conduct कराए जाए या फिर option दी जाएगी आप online देना चाते हैं या offline देना चाते हैं तो यह latest information है अगर आपको कुछ पता लगता है तो comment section में जरूर बताईए ताकि सभी students को help me दोगे so thanks for watching and please like share and subscribe my channel